नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूं कि आप और आपके परिवार वाले अपने घर पे स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। Myself Bhavin sir from Sahas Institute of Commerce, your own personalized high tech digital classes for company secretary course. दोस्तों, अगर आप लोगों ने कंपनी सेक्रेटरी कोर्स करने का डिसाइड किया है तो उसमें सबसे पहला ही जो स्टेज होता है वो होता है CSEET, यानी कि company secretary executive entrance test. अगर आपको ये CSEET के कोर्स के बारे में डिटेल जानकारी नहीं है तो आई बटन पे क्लिक करके या इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दी है, उस पे क्लिक करके ये CSEET course की पूरी जानकारी ले लीजिए। और अगर आपने वो देख लिया है और आपका फिक्स है कि भाई मुझे CSEET करना ही है, तो इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होता है। और यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने में कंफ्यूजन हो जाता है, कई सारी मिस्टेक कर बैठते हैं, जिसकी वजह से उनका रजिस्ट्रेशन प्रॉपरली नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि Sahas Institute आपको ये पूरा ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना है ये लाइव प्रोसेस करके दिखाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने का प्रोसीजर। सबसे पहले तो दोस्तों आप लोग कोई भी जो आपका ब्राउजर है वो ओपन करेंगे और यहां पे मैंने गूगल क्रोम ओपन किया है, वहां पे आप लिखोगे www.icsi.edu, ये लिख के एंटर करोगे तो आपके सामने ICSI की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो पूरी ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर ICSI की तरफ से बहुत सारी इंफॉर्मेशन time to time provide की जाती है। अभी इसमें आप यहाँ पे सबसे ऊपर देखोगे तो यहाँ पे आपको home, profile, member, student, employees और उसके बाद आपको दिखेगा ऑनलाइन सर्विसेज। और यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस पे जाके सबसे पहला ही आपको ऑप्शन दिखेगा Register For CSEET, उसके ऊपर क्लिक करना है। देखो ये online services, register for CSEET, तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। सीधा अगर आपको ये पेज ओपन करना है तो उसकी लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो सीधा आप इसी CSEET के रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे ही आ जाओगे। अभी आप यहाँ पे ध्यान से देखो, CS executive entrance test information. Before proceeding of CSEET registration form, please make sure that you are ready with the soft copy of the documents, जिसमें आपको क्या चाहिए, एक तो photograph of the candidate, passport size का फोटोग्राफ, उसकी सॉफ्ट कॉपी आपको रेडी रखना है, and signature of the candidate, आपको एक व्हाइट पेज पे सिग्नेचर करके उसकी फोटो कॉपी निकाल के वो भी आपको रेडी रखना है। दो चीजें, एक आपका पासपोर्ट साइज फोटो, उसकी सॉफ्ट कॉपी, और आपकी व्हाइट पेज के ऊपर सिग्नेचर करके उसकी सॉफ्ट कॉपी। इसके बाद यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट्स, अगर आप कोई कैटेगरी में आते हो जिसमें आपको FEES में कंसेशन मिलता है, अब यहाँ पे कौन-कौन सी कैटेगरी को क्या-क्या FEES में कंसेशन मिलता है वो भी मैंने CSEET के डिटेल वीडियो में बताया हुआ है। यहाँ पे मैं जिसका भी रजिस्ट्रेशन कर रहा हूं उसको यहाँ पे कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है, जनरल कास्ट से है तो वो टिक नहीं करेंगे। अगर आप एलिजिबल हो कोई डिस्काउंट के लिए, फीस में कंसेशन के लिए, तो वो सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अटैच करना होगा। और ये चीज ध्यान रखनी है कि जो भी फाइल आप अटैच करते हो वो जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी, जीआईएफ या बीपी, बीएमपी फाइल में होनी चाहिए या पीडीएफ। मोस्ट कॉमनली पीडीएफ लोग ज्यादा यूज करते हैं। और जो मैक्सिमम साइज है वो 2 एमबी से ऊपर की आपके डॉक्यूमेंट की नहीं होनी चाहिए। और जो आप फोटो अपलोड करोगे, स्टूडेंट्स फोटो यानी कि पासपोर्ट साइज का फोटो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी साइज 20 केबी से 50 केबी के बीच में ही होनी चाहिए। अभी सर मेरा तो बहुत ही महंगा फोन है, मैं उसके ऊपर फोटो खींचता हूं तो एमबी के अंदर फोटो आता है, तो वो नहीं चलेगा दोस्तों। आप लोग अपने मोबाइल में एक फोटो कॉम्प्रेसर की ऐप डाउनलोड करें और उसमें आप अपने फोटोग्राफ को कॉम्प्रेस करके 20 यानी कि 20 से 50 केबी की साइज में कन्वर्ट करें। सिमिलरली आपकी जो सिग्नेचर है, सिग्नेचर का फोटो है वो आपको 10 टू 20 केबी की साइज में ही रखना है। तो पासपोर्ट साइज के फोटो को आप कॉम्प्रेस करके 20 टू 50 केबी में कर दोगे और सिग्नेचर वाले फोटो को 10 टू 20 केबी के फॉर्म में कन्वर्ट कर दोगे और यहाँ पे प्रोसीड टू CSEET registration पे क्लिक करोगे। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको जो अलग-अलग सेगमेंट में इंफॉर्मेशन फिलअप करनी है वो पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा कुछ इस तरह से। अभी आप उसमें सबसे पहले ही देखोगे तो आपके पास मांगी है बेसिक डिटेल्स, जिसमें दो ऑप्शन दिए हुए देखो, एक न्यू रजिस्ट्रेशन और दूसरा इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हो तो आप ऑब्वियस है कि न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे। अगर आपने पहले रजिस्ट्रेशन प्रोसेस किया था और कुछ स्टेप करने के बाद आपने वो प्रोसेस वहां पे स्टॉप कर दिया, शायद पेमेंट करने में आपको दिक्कत आ गई थी या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने में दिक्कत आ गई थी और आपने फिर वहां पे प्रोसेस को स्टॉप किया था, तो अगर आप फिर से ट्राई करते हो तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक नहीं करना है, आपको उस सिचुएशन में इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। यहां पे हम लोग पहली बार कर रहे हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसमें सबसे पहले ही आपके पास मांगेंगे क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन में आपको क्या करना है, टेंथ प्लस टू पास, अगर आपका ट्वेल्थ का रिजल्ट आ गया है तो qualified equivalent to twelfth tenth plus two या अपीयरिंग इन टेंथ प्लस टू। तो अगर आपने अभी ट्वेल्थ की बोर्ड की एग्जाम दी है, रिजल्ट बाकी है, तो आप क्लिक करोगे अपीयरिंग इन टेंथ प्लस टू। अगर आपका रिजल्ट आ चुका है और पास हो चुके हो तो आपको टिक करना है टेंथ प्लस टू पास। यहां पे मैं टिक कर रहा हूं अपीयरिंग इन टेंथ प्लस टू। देखो यहां पे कौन सा ऑप्शन आप किस लेवल पे हो उसके हिसाब से आपको करना होगा। आपका रिजल्ट आ गया होगा तो टेंथ प्लस टू पास पे। उसके बाद आपको लिखना है आपका यहाँ पे Aadhaar card number. Aadhaar card number आपने लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना टाइटल लिखना है, मतलब नाम से आगे मिस्टर, मिस, मिसेस जो भी लगाते हो वो। तो यहाँ पे मैं मिस्टर के ऊपर क्लिक करूंगा। इसके बाद यहाँ पे आपको आपके जो टेंथ स्टैंडर्ड के रिजल्ट के ऊपर आपको जो आपका नाम दिया हुआ है, जैसे कि आपको फॉर एग्जांपल इस तरह से आपका टेंथ स्टैंडर्ड का रिजल्ट मिला होगा, तो उसके ऊपर जो नाम लिखा है वो आपको यहाँ पे लिखना है, जिसमें आपको सबसे पहले फर्स्ट नेम, फिर मिडिल नेम यानी कि father's name and last name लिखना है।
फिर ये नाम लिख देते हो, उसके बाद आपको लिखना है यहाँ पे जेंडर, फीमेल, मेल या ट्रांसजेंडर। कैटेगरी में आप यहाँ पे कौन सी कैटेगरी में आते हो, तो ये जनरल कैटेगरी में है तो जनरल। इसके अलावा आप जो भी कैटेगरी में बिलोंग करते हो वो कैटेगरी यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी होगी। ध्यान रखना कि अगर आप जनरल के अलावा कोई कैटेगरी में आते हो तो उसके लिए आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट अटैच करना होता है। इसके बाद वाले कॉलम में आप देखोगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करनी है। तो ये डेट ऑफ बर्थ आपकी जो भी है आपके टेंथ के रिजल्ट के ऊपर या बर्थ सर्टिफिकेट के ऊपर वो लिख दोगे। ये जब आप डेट सिलेक्ट करते हो दोस्तों तो ध्यान रखना आपको पहले ईयर सिलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पे मंथ सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको लास्ट में डेट सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे जो डेट है वो आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे आपको पूरा आ जाएगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2005, ठीक है। नेशनलिटी इंडियन, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर लिखना है। ध्यान रखना ये मोबाइल नंबर जो आप रेगुलर यूज करने वाले हो, जो एक्टिव रहने वाला है वो नंबर लिखोगे। यहाँ पे दोस्तों आपने अपना मोबाइल नंबर लिख दिया, उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है अपना ईमेल एड्रेस। तो ये ईमेल आईडी भी ध्यान रखना दोस्तों, ईमेल आईडी लिखने में गलती ना हो, क्योंकि ICSI आपके साथ जो भी कम्युनिकेशन करेगा वो ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के थ्रू करेगा। तो ईमेल आईडी जो एक्टिव हो वो देखना, आप ध्यान रखना कि ईमेल आईडी बना के उसके ऊपर आप कोई एक मेल भेज के देख लेना कि क्या आपको मेल रिसीव हो रहे हैं ना, मतलब सही वाला मेल आईडी ही लिखना। मेल आईडी लिखने में गलती करोगे तो आपको आगे चल के दिक्कत हो सकती है। ये मेल आईडी आप लिख देते हो, उसके बाद री एंटर मेल आईडी उसमें भी सेम ही लिखना है। उसके बाद आपको C S double E T exam centre select करना है। दोस्तों एग्जाम सेंटर आप जहां से एग्जाम देना चाहते हो वहां का सिलेक्ट करना है। जरूरी नहीं है कि आप जिस सिटी में रहते हो वहीं से आप एग्जाम दो। आप आपकी जो भी एग्जाम मई मंथ वाली हो, July मंथ वाली हो या नवंबर या जनवरी की जो भी एग्जाम के लिए आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो वो एग्जाम आप कहां से देने वाले हो वो एग्जाम सेंटर यहाँ पे आपको जो बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे उसमें से आपको सिलेक्ट करना है। चलिए ये एग्जाम सेंटर आपने सिलेक्ट कर दिया। इसके बाद आपको यहाँ पे आपका एड्रेस लिखना है। तो एड्रेस की लाइन वन, लाइन टू, लाइन थ्री, इस तरह से आपका जो एड्रेस है वो पूरा यहाँ पे लिखना है। चलिए एड्रेस लिख देते हैं आप। उसके बाद कंट्री में इंडिया, स्टेट और प्रोविंस, तो आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हो वो स्टेट यहाँ पे आप सिलेक्ट करोगे, वो ध्यान रखना आपको आपका स्टेट सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपके स्टेट में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है तो वो डिस्ट्रिक्ट आप सिलेक्ट करोगे, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट में सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद सिटी, तो सिटी जो एप्लीकेबल है वो सिटी यहाँ पे क्लिक करोगे और आपका जो पोस्टल कोड है, पोस्टल आईडी, वो यहाँ पे लिखना है। चलिए अगर ये सारी चीजें, ये सारी इंफॉर्मेशन आपने फिलअप कर दी है तो उसके बाद आपको नीचे राइट साइड पे देखो नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है।
और अगर आपने सब कुछ ठीक से किया होगा तो नेक्स्ट पेज के ऊपर चला जाएगा। अगर आपने कुछ गलती की होगी ना तो वो नेक्स्ट पेज पे नहीं जाएगा और ऊपर आपको क्या गलती हुई है वो दिखाएगा रेड मार्क के साथ। तो आपको वहां पे जाके आपकी जो भी गलती अगर हुई है तो ठीक करनी है। पर अगर ये जो मैंने आपको कहा है उसके हिसाब से फिलअप करोगे कोई गलती नहीं होगी। अब यहां पे नेक्स्ट के ऊपर आने के बाद आपको ये जो you, your unique request ID मिला है ना, वो आईडी नंबर आप लोगों को लिख लेना है। ये आपको याद रहना चाहिए, इसकी फोटो ले लो या इसको नोट डाउन कर दो, फ्यूचर में रेफरेंस के लिए आपको ये काम लगेगा, तो इसको आप एक जगह पे नोट कर दोगे। अब ये यूनिक रिक्वेस्ट आईडी का आपने स्क्रीनशॉट ले लिया या लिख दिया, उसके बाद अगेन राइट साइड पे आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो वहां पे आपको फिर से आगे इंफॉर्मेशन पूछेंगे। उसके बाद यहां पे आपको पूछेंगे ICSI classes for CSEET, तो वहां पे आपको नो क्लिक करना है, क्योंकि जनरल रीजन ये होता है कि फैकल्टीज प्रॉपर नहीं रहते हैं और आपको आपकी जगह के आसपास भी कोचिंग नहीं मिलता है। और जो पास स्टूडेंट का एक्सपीरियंस है वो मैंने बताया, फिर भी आपकी मर्जी है, आप अपनी मर्जी के मालिक हो। वहां पे नो क्लिक करोगे, नो क्लिक करोगे तो आपको एक हजार रुपए ही पे करने होंगे। तो आपने क्लिक करोगे तो यहाँ पे नीचे देखोगे पेमेंट रुपीज वन थाउजेंड सिलेक्ट हो गया है और यहाँ पे ये वन थाउजेंड रुपीज ये कंफर्म हो गया। तो यहाँ पे आप अगेन राइट साइड पे नीचे देखो आपको नेक्स्ट का बटन दिखेगा, वो नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको वहां पे दो फोटोग्राफ्स जो अपलोड करने हैं वो चीज आ जाएगी, वो पेज ओपन होगा जहां पे मैंने कहा था कि आपको आपका पासपोर्ट साइज फोटो और सिग्नेचर वाला फोटो ये रेडी रखना है, तो वो यहां पे आपको अपलोड करना है। तो यहां पे लेफ्ट साइड पे आप सबसे पहले देखोगे तो फोटो अपलोड करना है। तो फोटो अपलोड के लिए आप चूज फाइल पे क्लिक करोगे और फिर आपने आपके लैपटॉप कंप्यूटर जिससे भी ये फॉर्म फिलअप कर रहे हो वहां पे आपने इसको सेव जहां पर भी किया होगा वहां से आप लोग इसे सेलेक्ट करोगे, डबल क्लिक करोगे तो वहां पे आपका फोटो आ जाएगा और वो फोटो सेलेक्ट करके आपको अपलोड पे क्लिक कर देना है। तो आप यहां पे देख पाओगे कि ये जो फोटो है वो अपलोड हो गया। अब ये फोटो अपलोड करते वक्त आपको क्या-क्या दिक्कतें आ सकती है वो ध्यान रखना। सबसे पहले तो यहाँ पे फोटोग्राफ सिर्फ जेपीजी फॉर्मेट में ही आपको रखना है। तो अगर जेपीईजी फॉर्मेट होगा या दूसरा कोई फॉर्मेट होगा तो अपलोड नहीं होगा, तो जेपीजी फॉर्मेट रखना। साइज 20 केबी से 50 केबी के बीच का होना चाहिए और वो फोटो को आप कंप्यूटर के अंदर जिस नाम से सेव करते हो वो नाम में ध्यान रखना, नाम सेव करते वक्त 3 से लेके 100 कैरेक्टर के बीच का रखना। एक या दो कैरेक्टर आप रखोगे मतलब नंबर 1 नंबर 2 आपने दे दिया, फोटो अपलोड नहीं होगा। आप 3 से लेके 100 कैरेक्टर मतलब इतना लंबा नाम रख सकते हो, कुछ भी आप अपना नाम लिख दो, like for example ABC photo. हाँ, फोटो का नाम सेव करते वक्त आपको बीच में स्पेस नहीं लगानी है, ध्यान रखना। अगर आपने ये फोटो आपके कंप्यूटर में सेव करते वक्त भी गलती की है तो भी यहाँ पे अपलोड होने में दिक्कत आएगी। तो क्या चीज ध्यान रखनी है फिर से फोटो के लिए, सबसे पहले तो जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, 20 से लेके 50 केबी के बीच का होना चाहिए और वो फोटो को आपने लैपटॉप में सेव किया है तो उसका नाम आप रखोगे तीन से लेके पांच दस पंद्रह कैरेक्टर के अंदर। आप सिंपली अपना नाम फोटो ऐसा लिख दो, नाम सेव करते वक्त बीच में स्पेस मत रखना, तो ही वो प्रॉपरली अपलोड हो पाएगा। अब जैसे आपने ये अपलोड किया है वैसे ही यहाँ पे सिग्नेचर को अपलोड करोगे। अभी यहाँ पे मैं आपको क्या गलती हो सकती है वो भी दिखा देता हूं ताकि किसी को दिक्कत ना आए कि अगर मैंने गलत फॉर्मेट सिलेक्ट किया है तो क्या होगा। तो देखिए मैं यहाँ पे एक गलत फॉर्मेट वाला अपलोड करता हूं ताकि आपको पता चले। पहले मैंने फाइल सिलेक्ट की, फिर मैं अपलोड पे क्लिक करूंगा। चलिए देखते हैं क्या हुआ। देखो यहाँ पे क्या आ गया, please upload a signature with the extension of PNG और जेपीजी ओनली, क्योंकि मैंने जेपीईजी फॉर्मेट को अपलोड किया तो आपको भी इस तरह से गलती देखने को मिलेगी। तो आप क्या करोगे, सिंपल मैं दिखा देता हूं। आप अपने ब्राउजर पे एक फाइल ओपन करो, एक ब्राउजर में यहाँ पे जेपीईजी टू जेपीजी कन्वर्टर, क्या करना है देखो मैं करके दिखाता हूं। यहाँ पे आप लिखोगे जेपीईजी टू जेपीजी कन्वर्टर, ऐसा क्लिक करोगे, ऑनलाइन ही करना है, ओपन करो, जहां पे आपको यहां पे फाइल सिलेक्ट कर पाओगे तो आप यहां पे पहले फाइल को सिलेक्ट कर दो। तो देखिए यहां पे सिलेक्ट फाइल करते हैं हम लोग। सिलेक्ट फाइल में मैं यहां पे सिग्नेचर को सिलेक्ट कर देता हूं। यहां पे देखो कन्वर्टिंग का प्रोसेस चल रहा है, ये कन्वर्ट के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे देखो आपको वेटिंग प्रोसेसिंग दिखा लिखा हुआ देखने को मिलेगा। और जैसा कि आप देख रहे हो कि ये कन्वर्ट हो गया तो मैं इसको डाउनलोड कर दूंगा, तो हमारे कंप्यूटर या लैपटॉप में आपको जेपीजी फॉर्मेट में ये मिल जाएगा। अभी मैंने आपको यहाँ पे समझाने के लिए देखो सिर्फ दो कैरेक्टर रखे, एसपी सिग्नेचर फोटोग्राफ। अब मैं ये एसपी रख के अपलोड करने की कोशिश करूंगा ना तो भी नहीं होगा। चलिए एक बार दिखा देता हूं ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाए। अगर ना देखना हो तो वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके आप आगे बढ़े जाना। बट यहाँ पे मैं सभी लेवल के स्टूडेंट्स के लिए छोटी से छोटी चीज को ध्यान में रख के सारी चीजों को एक्सप्लेन कर रहा हूं। देखो मैंने ये सिर्फ दो नाम से, मतलब दो ही कैरेक्टर वाला नाम रखा था और अपलोड पे क्लिक किया। देखते हैं क्या मैसेज आता है, अपलोड हो जाता है या दिक्कत आती है। देखो हो गया, file name should be three to hundred character long, तो ही अपलोड होगा वरना नहीं होगा। आ गया मैसेज। तो अभी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, ये जो फाइल का नाम है उसको मैं थोड़ा लॉन्ग कर देता हूं, एस साइन फोटो ऐसा मैं लिख देता हूं, बीच में स्पेस नहीं रखनी है, ठीक है। ये मैंने फोटो साइन फोटो नाम चेंज कर दिया और अब मैं यहां पे सिलेक्ट करूंगा। देखो ये साइन फोटो के ऊपर मैंने क्लिक किया और ये मैं अपलोड पे क्लिक कर रहा हूं। तो देखो अगर मैंने सारी की सारी कंडीशन फुलफिल की तो यहाँ पे फोटो क्या हो गया, अपलोड हो गया। तो आपको भी ये चीज ध्यान में रखनी है, तो आपके फोटोग्राफ आराम से अपलोड हो जाएंगे। अभी ये दोनों आपने अपलोड कर दिए, फोटोग्राफ और सिग्नेचर का फोटोग्राफ। उसके बाद देखो नीचे आपको डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट दिया हुआ है, उसमें आपको जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करोगे। देखो दो तो आपने अपलोड कर दिए, दूसरा हम टेंथ का रिजल्ट अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट, ये फाइल आपको सिलेक्ट करनी है। मैंने यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट की फाइल जो है उसको सिलेक्ट कर दिया है और फिर अपलोड के ऊपर क्लिक करूंगा।
तो देखिए यहाँ पे आपको लिस्ट में पहले जो दो डॉक्यूमेंट आपको दिख रहे थे, सिग्नेचर और फोटो, उसके साथ साथ ये कैटेगरी सर्टिफिकेट भी आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल आपको यही चीजों की जरूरत है और चीजों की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैं टिक करूंगा अंडरटेकिंग के ऊपर। ये देखना यहाँ पे जो तीन डॉक्यूमेंट्स है ना उसके नीचे लेफ्ट साइड पे आपको ये टिक मार्किंग वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये वाला दिखा, जो अनटिक होगा मैं यहाँ पे टिक करूंगा और फिर आपको राइट साइड पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही वो क्लिक करोगे आपके पास पूरी इंफॉर्मेशन जो आपने फिलअप की है वो सारी की सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि आपको एक बार वेरीफाई कर लेनी है कि आपने जो भी इंफॉर्मेशन फिलअप की है वो सब कुछ ठीक है ना। और अगर आपने सब कुछ ठीक है वो चेक कर लिया, उसके बाद क्लिक करना है राइट साइड पे नीचे कंफर्म एप्लीकेशन पे। तो देखो कंफर्म एप्लीकेशन पे पे करोगे, क्लिक करोगे तो फिर आपको पास पेमेंट मोड, पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा जिसके थ्रू आपको पेमेंट करना है। तो वहां पे सिलेक्ट पेमेंट के ऊपर आप जाओगे, बिल डेस्क के ऊपर क्लिक करोगे, एक ही ऑप्शन आपको दिखेगा और नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो वहां पे आप देखो यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन आ जाएगी कि आप क्यों पेमेंट कर रहे हो या किस चीज का पेमेंट कर रहे हो। तो C S double E T का पेमेंट कर रहे हो और कितना, एक हजार रुपए का, ये एक हजार रुपए का आपको अमाउंट दिख जाएगा। और वहां पे लेफ्ट साइड पे नीचे लिखा है प्रोसीड, उस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हम लोग प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। तो देखिए प्रोसीड के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे, credit card, debit card, other debit cards, internet banking, wallet, cash card, जो भी आपको इस्तेमाल करना है वो आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सजेस्ट करूंगा कि आप डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करें, या आपकी मर्जी है, सभी से पेमेंट हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ पे आपको आपके कार्ड की डिटेल, कार्ड का नाम मीन्स कार्ड का जो नंबर है वो, expiry month, year, CVV number, CVV number ये जो कार्ड होता है उसके पीछे यहाँ पे आखिर में तीन डिजिट आपको देखने को मिलते हैं, वो होता है सीवीवी नंबर, वो आपको लिख देना है। और कार्ड के ऊपर जो अकाउंट होल्डर का नाम लिखा होता है यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा, वो आपको लिख देना है। मैं यहाँ पे लिख के नहीं दिखाऊंगा फॉर सिक्योरिटी पर्पस, पर आप आपके कार्ड के ऊपर जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे लिख दोगे। तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिख के मेक पेमेंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो देखो मेक पेमेंट के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल होगा उस बैंक में, उसके ऊपर आपको एक ओटीपी नंबर आएगा, जो ओटीपी नंबर आपको यहाँ पे इस बॉक्स में लिखना होगा और वो ओटीपी नंबर लिख दो। उसके बाद आपको मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको पहले आएगा कि देखो पेमेंट का प्रोसेस चालू है और यहाँ पे देखो मैसेज आ गया, your payment of rupees one thousand has been proceeded successfully, दिख रहा है। तो इसका मतलब कि आपका पेमेंट हो गया, ये आपका पूरा रजिस्ट्रेशन भी हो गया। आपको देखो यहाँ पे पूरा रजिस्ट्रेशन का आपका जो पेज है वो दिखेगा। आप यहाँ पे उसको प्रिंट भी कर सकते हो, मतलब आपको यहाँ पे ये पेज को जो आपका रजिस्ट्रेशन हो गया उसका प्रूफ है उसके ऊपर आप यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक कर दोगे और उसको फिर अपने मोबाइल में या लैपटॉप में जो भी है वहां पे प्रिंट के ऊपर क्लिक करके डाउनलोड कर दोगे, सेव कर दोगे। ठीक है, मैं यहाँ पे जैसे सेव कर देता हूं C S double E T registration.
इस नाम से आपको जो भी नाम रखना है उससे आप क्या कर दोगे, इसको सेव कर दोगे। और जैसे ही सेव कर दिया मतलब आपकी बिगिनिंग शुरू हो रही है आपकी एक्सेलेंट पढ़ाई के लिए, क्योंकि आपको एग्जाम देनी होगी। तो ये पूरा प्रोसेस फॉलो करोगे तो आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और अब जैसा मैंने कहा कि अब आपकी पढ़ाई की भी जिम्मेदारी होती है, उसमें अगर आपको एक्सेलेंट एजुकेशन लेना है तो Sahas Institute उसमें आपको एक्सेलेंट लेवल के स्टडी ऑप्शंस देता है, जिसमें सबसे पहला है offline smart classroom study program, जिसमें आप हमारे मोस्ट एडवांस स्मार्ट क्लासेस जो है उसमें आके पढ़ाई कर सकते हो। अगर आप चाहो तो दूर रहते हो, हमारे क्लासेस तक आप नहीं पहुंच पाते तो भी कोई टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि हम लोग online live virtual interactive sessions provide करते हैं, जिसमें आपको ऐसा ही लगेगा जैसे आप हमारे डिजिटल क्लासरूम में प्रेजेंट हो और कहीं से भी आप लाइव एजुकेशन ले सकते हो। और तीसरा और स्टूडेंट्स का मोस्ट फेवरेट है Sahas Smart Studies एप्लीकेशन। इस वीडियो के नीचे मैंने उसकी लिंक दी है, आप उसको डाउनलोड करो, उसमें अपना अकाउंट फ्री में क्रिएट करो, उसमें CSEET के कोर्स पे जाओ, उसमें सभी सब्जेक्ट के हमने बहुत सारे डेमो वीडियोस रखे हुए हैं, आप उसको देखो ताकि आपको पता चले क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के बारे में। अगर आपको वो अच्छा लगता है, समझ में आता है, तो आप उस कोर्स को सब्सक्राइब करो, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट के सभी चैप्टर्स के topic wise best study pamphlets मिलेंगे, उसमें इंग्लिश में और विथ गुजराती नोट्स भी पैम्पलेट मिलेंगे, ताकि गुजराती मीडियम के भी स्टूडेंट्स हो तो उनको कोई दिक्कत ना हो, और इंग्लिश में तो है ही। इसके साथ साथ सभी टॉपिक के excellent study videos topic wise मिलेंगे, पूरे चैप्टर के स्मार्ट रिवीजन वीडियोस यानी कि मैराथन सेशंस मिलेंगे, अनलिमिटेड एमसीक्यू के टेस्ट और instant result, best study plan, ये सारी सुविधाएं आपको इसमें मिलने वाली है। तो आप इसका बेनिफिट जरूर लीजिए, जिससे कि आपका नॉलेज भी टेरिफिक बढ़े और साथ में ही आपका रिजल्ट भी एक्सीलेंट लेवल पे आए। सो, दोस्तों बेस्ट पढ़ाई कीजिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो Sahas Institute आपके साथ ही है। और दोस्तों हमेशा याद रखें, you are very special. So हमेशा मुस्कुराते रहे, सीखते रहे, आगे बढ़ते रहे। This is me Bhavin shah signing off. God bless you all. जय हिंद।